अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे मेरे प्यारे भाइयों, अब इस वीडियो में बात करेंगे इंडिया और सऊदी अरब की ज़रूरी अपडेट। खास के इंडिया की तरफ से इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के रिगार्डिंग अपडेट आया है और भी बहुत सारी न्यूज़ है। इकामा हर तीन महीने का सिस्टम अब आ गया है, वो भी आप कर सकते हैं। तो, तो पूरी वीडियो देखिए लास्ट तक ताकि आपको पूरी बात समझ में आ जाए, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको शेयर करना चाहूँगा अपने इंडिया का अपडेट। तो फोटो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, देख रहे हैं डीजीसीए ने ट्वीट करके शेयर किया है। आपको सिंपल से भाषा में ज़्यादा मैं आपको क्या बताऊँ, फ़ोटो आप देख ही रहे हैं यहाँ पे। इनका कहने का मतलब है कि जो इंटरनेशनल फ़्लाइट्स मतलब नॉर्मल फ़्लाइट्स पे जो बैन जारी था इसे 30 नवंबर तक बढ़ा दिया गया है। और जिन जिन देशों से फ़्लाइट चल रही है, जैसे मान लो सऊदी से फ़्लाइट जा रही है और और इंडिया से बहुत सारे देशों में एयर बबल के थ्रू फ़्लाइट चल रही है, तो वो वैसे चलती रहेगी। बाकी कार्गो की फ़्लाइट तो आती जाती रहती है, ठीक है। और यहाँ पर ये बोल दिया गया है कि जो भी नॉर्मल फ़्लाइट्स है वो आपको 30 नवंबर 2021 तक एक्सटेंड कर दिया गया है। बैन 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 बैन। अब ये अगले महीने दिसंबर में भी बैन ही करेंगे। इसके अलावा ये क्या ही कर सकते, कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। एक आपको एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि जैसा कि मैंने कहा था परसों वाली वीडियो में, कल मैंने वीडियो नहीं बनाया था क्योंकि अपने पास में अपडेट नहीं था इसके लिए, ठीक है, न्यूज़ थी नहीं तो मैं क्या आपको वीडियो बना के बताता। चाइना में बहुत सारा जगहों पर बैन हो गया है और अपने इंडियन गवर्नमेंट अभी कोई भी इस पर स्टेटमेंट नहीं दी है कि पाँच लाख वीज़ा जो इशू किया, किया जा रहा है टूरिस्ट वीज़ा, इस पर इन इन देशों को अलाउ नहीं है, ठीक है। तो आप लोग क्या बोलना चाहोगे, कब तक बैन रहेगा फ़्लाइट्स, ठीक है। इंडिया में कोरोना के केस भी कम हो गए हैं, अब तो हालात भी यहाँ पे ठीक है। मास्क तो कोई अब लगाता ही नहीं है, बिना मास्क के ही सब घूमते रहते हैं, ठीक है। अगली अपडेट जानते हैं सऊदी के रिगार्डिंग। तो जितने भी भाई हमारे जो दुकान में काम करते हैं, कंपनी में काम करते हैं, आपको अब उन लोगों के ऊपर एक सिस्टम लागू कर दिया गया है, मतलब हल्का कर दिया गया है। ये अपडेट तीन चार महीने पहले आई थी लेकिन लागू अब हो चुका है। आपको मैं फ़ोटो शेयर कर रहा हूँ jawazat की। तो jawazat ने अलाउ कर दिया है कि अब आप कमर्शियल लोगों का जो अकामा होता है, जैसे कोई दुकान में काम कर रहा है तो मान लो कि उनकी उनका जो कफ़ील है एक साल का अकामा बनाता था बारह हज़ार चौदह हज़ार रियाल का। अब एक साल का इकामा एक ही बार बनता था, तो अब जो है या तो आप छः महीने का बना लीजिए, तीन महीने का बना लीजिए, नौ महीने का बना लीजिए। तो तीन महीने का इकामा बनाएंगे तो जो मान लो बारह हज़ार का बनता है तो एक हज़ार रुपया एक महीने का हुआ, तो तीन महीने का तीन हज़ार हुआ, फिर तीन महीने का बना लीजिए। मतलब कितने सारे जगह ऐसे होते हैं ना कंपनी में कि आप छः महीना ही हमको काम करना है तो छः महीने का उसको काम बना करके देगा। ऐसे में बहुत सारे लोगों को फ़ायदा है, खास के बहुत सारे कंपनी वालों को फ़ायदा होगा, बहुत सारे कफ़ील लोगों को फ़ायदा होगा। ऐसे में बहुत फ़ायदा है। दुकानों में बहुत सारे लोग काम करते हैं ना, आमिल आईडी के इकामा पे, है ना। लेकिन आपको याद रहे कि ये जो तीन छः नौ बारह वाला महीने वाला जो इकामा है, ये ना तो हाउस ड्राइवर का है ना मज़रा वालों का है, मतलब ये डोमेस्टिक वर्कर के लिए नहीं है, जो घर में काम करती है उन लोगों के लिए ये नहीं है, सिर्फ ये कॉमर्शियल वर्कर्स के लिए ही है, ठीक है। अब कितने सारे लोग अपनी फैमिली को लेके रहते हैं सऊदी में, वो तीन महीने का, छः महीने का, नौ महीने का, बारह महीने का, अपने हिसाब से जैसे जैसे सुविधा होगा वैसे वैसे अपना इकामा बना सकते हैं। अब किसी के पास छः महीने का मान लो पैसा है, छः हज़ार रियाल अपना बना लिए, छः महीने ही रखना फैमिली को तो छः महीने का ही पैसा लगेगा। अब ऐसे में एक साल का पूरा इकामा बनाना पड़ता था, जितने भी फैमिली वाले फैमिली लेके रहते थे उनको हर साल एक एक साल का इकामा बनाना पड़ता था। अब किसी को तीन महीना रहना, छः महीना रहना, अपने हिसाब से इकामा बना लेंगे। तो ये अच्छा है कि नहीं? बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अब ये बनना शुरू हो चुका है। अब आप एप्सर अकाउंट पे जाके इसको आप चेक कर सकते हैं और आप तीन महीने, छः महीने, नौ महीने, बारह महीने का इकामा बना सकते हैं, जैसा आपको फैसिलिटी लगे। आपको मैं उर्दू न्यूज़ की फ़ोटो शेयर कर दिया हूँ। ये जो अभी मैंने आपको बताया है, इस वीडियो को आप शेयर कीजिए ताकि लोगों को तक पहुँचे और इस बारे में नॉलेज हो जाए। बहुत सारे लोगों को नॉलेज नहीं होगी, इसलिए मैं हिंदी में आपको अच्छे से समझा देता हूँ। अगली अपडेट आपको शेयर करूँ कोरोना के रिगार्डिंग, तो कल भी केस कम ही आए थे और आज है उनतीस अक्टूबर और आज छप्पन केस निकले हैं उन कोरोना के और उनचास लोग ठीक हुए हैं। ठीक, तीसरी डोज भी लगनी शुरू हो गई है बहुत सारे जो जिनको ख़तरनाक बीमारी है उन लोगों को, खास के सऊदी अरब में, ठीक है। तो ये थी कुछ ज़रूरी अपडेट। अभी आपको एक और अपडेट शेयर करना चाहूँगा। यहाँ पर मैं कोई फ़ोटो नहीं शेयर कर रहा हूँ, मेरे पास में एक फ़ोटो आया है, मैं आपको फ़ोटो चलिए शेयर कर देता हूँ। ये आप फ़ोटो देख रहे हैं, मुझे एक भाई ने कमेंट करके भेजा, ट्विटर पे भेजा, जावेद भाई ये मेरा कफील ने मुझे भेजा है, क्या फ़्लाइट बैन हो गई है क्या इंडिया में या इन सब देशों की? ये जो अपडेट है ये पुराना है, ठीक है, ये पुराना है। कई सारे कफील लोग सोचते हैं कि इंडिया में जो हमारा हिंदी बैठा हुआ है ना उसको कुछ नहीं पता है सऊदी के बारे में, जो हम बोलेंगे वही मानेगा। लेकिन यहाँ तो मैं आपको बता देता हूँ क्या न्यूज़ है हिंदी में, क्या अपडेट है, क्या है हर एक चीज़। खासकर जो भाई हमारे सऊदी में भी हमारी मेरी न्यूज़ देखते हैं उनको अपने कफ़ील से ही पहले मालूम हो जाता है, क्योंकि मेरी न्यूज़ वो देखते हैं तो पता चल जाता है। पता चलता है या नहीं पता चलता है बताओ, कमेंट करना इस बारे में। आपको जो मैं न्यूज़ शेयर करता हूँ ये न्यूज़ आप आपके कफ़ील पहले बता देता है या मेरी न्यूज़ आप देख लो तो पता चलता है आपको। तो ये जो आपको मैं फ़ोटो शेयर किया हूँ ये पुरानी न्यूज़ है, कोई नई नहीं है, ये पुरानी न्यूज़ है। अभी इस टाइम पे सऊदी अरब ने कुछ ही देशों को बैन कर रखा है। सऊदी क्या बैन करेगा, अपने यहाँ से तो खुद ही इंटरनेशनल फ़्लाइट बैन है तो बैन ही रहेगा ना, ठीक है। अभी बहुत सारे देशों से मीटिंग चल रही है। और एक बात और बोलूँगा, अंदर की बात यह है कि सऊदी अरब बहुत जल्द जो भी देश पर बैन लगा हुआ फ़्लाइट्स का वो ओपन हो जाएगा। मेरे पास में आजिल न्यूज़ की अपडेट है, लेकिन मैं कोई यहाँ पे स्क्रीनशॉट शेयर नहीं करूँगा क्योंकि गवर्नमेंट कभी भी कुछ भी अपडेट चेंज कर देती है, ठीक है। ये लोग पूरा पूरा मन बना रखे हैं, बहुत जल्द जो भी बैन वगैरह हट जाएगा, ठीक है, इंशाअल्लाह। चलिए कमेंट का बात करते हैं। हमारे एक भाई हैं, अभिमन्यु नाम है जिनका, जावेद भाई मेरा पहले वीज़ा का डेट बढ़ गया था और अभी दुबई में हूँ, यहाँ पर बोला जा रहा है दो दिन क्वारंटाइन रहकर सऊदी जा सकते हैं।
वैसे आपको बता दूं कि सऊदी अरब के jawazat के ट्विटर अकाउंट पे आप पूछोगे तो वहाँ पर बोला जाता है कि चौदह दिन आपको क्वारंटाइन रह करके ही किसी दूसरे देश में आना है, जिस देश पर बैन लगा रखा है सऊदी अरब ने, ठीक है। तो किसी दूसरे की बातों में ना आए, अपना नियम कानून को फॉलो करके ही आप सऊदी अरब में जाइए, क्या पता आपको प्रॉब्लम हो जाए। सत्तर अस्सी नब्बे लगा रहे हैं, दो दिन क्वारंटाइन है, मान लो एक हफ्ता क्वारंटाइन है, चार दिन पाँच दिन के चक्कर में आपका काम ख़राब हो जाएगा, तो आपको ही प्रॉब्लम होगी, बाकी कोई आपका सॉल्व नहीं करेगा। अगला कमेंट है, जावेद भाई हमने तवक्कलना बनाया है लेकिन तवक्कलना बन नहीं रहा है। तो तवक्कलना इंडिया में नहीं बन रहा है बहुत सारे लोगों का, मेरा भी तवक्कलना वर्क नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर आपको तवक्कलना फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। आपको सऊदी जाना है तो दुबई होकर के जाना है या किसी भी देश से आप जाते हैं, ठीक है, तो तवक्कलना का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, एम ओ एच की वेबसाइट को फॉर्म भर लीजिए, नया वीज़ा से जा रहे हैं या छुट्टी में जा रहे हैं, ठीक है। तो आप जब आप सऊदी में पहुँच जाएंगे, चाहे आप बस से जाते हैं या आप फ़्लाइट से जाते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। ऑन अराइवल जैसे आप पहुँचेंगे एयरपोर्ट पे या चेक पॉइंट पे, आपका तवक्कलना बन जाता है, ठीक है। बस से जो भी लोग जाते हैं उनको कोई परेशानी नहीं आती, तवक्कलना के लिए कोई इशू नहीं है। बस से टिकट का पैसा कम लगता है, फ़्लाइट में ज़्यादा पैसा लगता है, बस में कम लगता है। एग्जांपल मान लो फ़्लाइट का आठ सौ नौ सौ रियाल का टिकट है तो बस का तीन सौ साढ़े तीन सौ रियाल का टिकट है। कितना बचत है, जिनको बचत करना होता पता, तीन सौ रियाल मतलब इंडिया का छः हज़ार रुपया। जावेद भाई हमने एक वैक्सीन सऊदी में लगाई है तो एक वैक्सीन इंडिया में लगा लें, तो जी आप लगा लीजिए, कोई भी शील्ड के लगाइएगा, ठीक है। और आपको वाया होके सऊदी अरब आना है, डायरेक्ट आप आ नहीं सकते। मेरे पास बहुत सारा मैसेज आ रहा है एयरलाइंस के टिकट के बारे में, क्या इंडिया से सऊदी एयरलाइंस जा रही है, क्या इंडिया से सऊदी एयरलाइंस जा रही है या नहीं जा रही है? इंडिया तो आ रही है, ठीक है, लेकिन इंडिया से जा रही है इस बारे में ट्विटर अकाउंट पे मैं पूछता हूँ सऊदी एयरलाइंस से, तो वो कोई जवाब नहीं देते। वो बोलते हैं कि आप हमारी वेबसाइट पे जाके चेक करें। अब आप चेक करोगे वेबसाइट पे तो शुरू से ही टिकट दिखाता है, ठीक है। तो मैं बोलूँगा अपने इंडिया वाले फ़्लाइट पर भरोसा रखो, इंडिगो का या फिर एयर इंडिया का, ये सब टिकट आप ले सकते हो आसानी से, बहुत अच्छा है, आपका अपना है, ठीक है। यहाँ पर टिकट का पैसा रिफ़ंड भी हो जाता है, सऊदी एयरलाइंस का टिकट का पैसा रिफ़ंड नहीं होता है, ठीक है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देख रहे हैं आप हमारी फेसबुक पे या कहीं पर भी आप देख रहे हैं तो पहले शेयर करो, हमारे पेज को लाइक करो, फॉलो करो, सब्सक्राइब करो। कुछ पूछ रहा है तो कमेंट कीजिए जी। और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है ना, क्योंकि मैं अभी कुछ दिनों के बाद कहीं ना कहीं निकलने वाला हूँ तो आपसे मिल सकूँ। और जो भी भाई हमारे सऊदी अरब में वीडियो देख रहे हैं, बहुत सारे लोग कमेंट कर जावेद तो मैं इंडिया आऊँगा तो आपसे मिलूँगा, पहले आप इंडिया आ जाइए, इंशाल्लाह मिल लेंगे, ठीक है। तो हमें याद रखिएगा अपना ख्याल, दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।